हेलो फ्रैंस वेल्कम टू माई यूटिप चैनल आज की इस वीडियो में हम आपको एक मीटर कपड़े से छह साल की बच्ची की शलवार बनाना बताएंगे उसके कटिंग एन श्टिचिंग दोनों ही बताएंगे हम तो यह जो मेरा एक मीटर कपड़ा है इसको मैं इस तरीके स किनारी है हम यह कटिंग कर देनी हैँ कि मैं तो देखिए गा मैंने इसके किनारी कट कर लिए अब में इस ओपन कर लुगी और इस तरीके कि कम्प्लीट लंबाई रखनी है 24 इंच तो हम उसके लिए अपनी बैल्ड कटिंग करेंगे हापर 7 इंच की तो यह जो मैंने अपनी साथ इंच की बैल्ड कटिंग की है तो आदा इंच तो मैं नीचे की साइट अपनी चुनों में फोल्ड करने के लिए ले लूँगी और टेर इंच का मेरे हापर नेफा फोल्ड हो जाएगा तो बैल्ड यह हमारी कम्प्लीट पार्च इंच की रह जाएगी सिल्कत यह जो हम अपनी बैल्ड की छोड़ाई अपने अकॉर्डिंग रख देंगे फिटिंग की अकॉर्डिंग अगर लड़की की मतलब फिटिंग ज़्यादा है तो उसके हम जादा रख सकते हैं जो पत्ली लड़की उसके हम कम रख सकते हैं मैं हापर साड़े सत्रा इंच की रखूंगी जो की मेरी सिल्कर सत्रा इंच की बैल्ड रह जाएगी यह जो मैंने हापट साड़े 17 इंच की बैल्ट कटिंग की है यह मेरी सिलकर 17 इंच की रह जाएगी यह मेरी जो बैल्ट जिसके शलवा रही है वो लड़की ना तो जादा मोटी और ना ही जादा पतली नॉर्मल है अब यह वाला जो हमारा कपड़ा है हम इसे चार पार्टों में फोल्ड कर लेंगे अब इसके बाद हमारी शलवार की लंबाई रहनी थी 24 इंच तो मेरी शलवार थी 24 इंच की अब हमारा पांच इंच तो बैल्ट के लिए निकल गया तो यहाँ पर हमारा रह जाएगा कपड़ा यह 19 इंच की लंबाई रह जाएगी हमारी तो हम इहाँ पर 20 इंच पर निशान लगा लेंगे और आदा इंच में उपर चुनों में फोल कर देंगे तो हम यहाँ पर 10 इंच पर निशान लगा देंगे तो यह जो मैंने हाँ पर 10 इंच को निशान लगा दिये यह निशान हम इसलिए लगाते हैं क्योंकि यहाँ से हमें अपनी कलिया कटिंग करनी होती है तो नीचे के साइट हमारे ये 10 इंच आएगा और 10 इंच हमारे उपर की साइट आएगा आपकी शलवार की लंबाई जितनी भी हो आपको उसमें से बीच में से आधा कर देना है जसके आपकी लंबाई इसकी 22 इंच ये 23 इंच तो 23 इंच आप 11 रख सकते हैं यापर क्योंकि मे अब यहां पर इसकी निचान लगा देंगे और एक इंच हम इसकी मार्जन के लिए निचान लगा देंगे आपर तो यहां पर हम इस तरीके से ड्रो कर देंगे तो अब मैं यहीं से कटिंग कर देती हूं तो देखिएगा यह मैंने शल्वार के पार्ट की कटिंग कर दी यह जो मेरे पार्ट फोल्ड है एक दूसरे मैं इसे में ओपन कर लूँगे उपर साइट से अब हमारी यह जो कलिया है इसमें से हम अपना आसन कटिंग कर लेते हैं तो मैं इसका आसन रखूंगी 10 इंच हमारा 6 साल की बच्ची के लिए एकदम कंफर्टेवल रहेगा तो पांच इंच तो हमारा बैल्ट में आ जाएगा और नीची की साइट हमें यह पर छे इंच पर रिशाल लगा लेंगे यह शिलकर अमारा पांच इंच कर रहा जाएगा अगर आप इसमें म्यानी फोल्ड करना चाहते हैं तो आप म्यानी फोल्ड कर सकते हैं नहीं तो आप यहाँ पर स्लाइट एच कर सकते हैं अलीं मुझे इसमें म्यानी फोल्ड करनी है इसलिए मैं आपर अपने कपड़े को ट्रियंगल सेप देकर यहाँ पर म्यानी कटिंग क कर लेती हूं सिता कंप्लीट क्टिंग में चुकी अब जो कपड़ा निंगे relax Pound कर सकते हैं अब सब्सक्राइब तरहाँ कि स्टिचिंग स्टार्ट करते हैं सलवार की स्टिचिंग में सबसे पहले हम अपनी मोरी बनाते हैं तो मैंने यह फैब्रिक लिया हुआ है और यह मेरी बुक्रम है जो मौरी के लिए यह मेरी 1.5 इंच चोड़ी है देखेगा अब इसके बाद में यहां पर आदा इंच कपड से लिए मैंने दोनर फैब्रिक पट्टी पर बुक्रम और इसके बाद यह जो हमारे बुक्रम वाली मोहरी हैं इसे हम अपनी शर्वार के पारट पर फोल्ड करेंगे तो आप देखे गा यह हमारे शर्वार का पार्ट है यह हमारी महरी वाली साइट है और यह हमारा right साइट कपड़ा है और यह हमारा wrong साइट है इसके ऊपर हम इस fabric पट्टी को रख देंगे और यहां परेल्स लाई अटेज कर देंगे यह जो हम सिलाई अटेज करेंगे यह हम बुक्रम पर नहीं करनी हैं हमें इस नीचे की साइट करनी है हमें हमारी बुकरम पर ज़रावरि चेही नहीं चाहिए अगर हमारी बुकरम पर चुल आती यह ना と यह उपर की साइट हमारा कपड़ा दिखने लगता है टो देखिएगा मैंने अपर इस लाइड पर करती है तो देखेगा आप मैंने यहाँ पर एक सलाई अटेच्च कर ली है आप इसके बाद नीची की साइट यहाँ पर भी मैं एक टॉप सलाई अटेच्च कर लेती हूँ तो मैंने नीची की साइट भी हाँ पर एक टॉप सलाई अटेच कर ली अब इसके बाद मैं अपनी महरी में डिजाइन बनाऊंगी तो आप अपने अकॉर्डिंग कैसा भी डिजाइन बना सकते हैं इजी या हाट कैसा भी बैसे बच्ची की शलवार है इसमें हम एजी से डिजाइन डाल सकते हैं तो मैंने यहापर बहुती सिंपल सा और बहुती एजी से डिजाइन यहापर डाल दिया है अपनी महरी में इसी तरीके से मैं अपनी दूसरी वाली महरी भी रेडी कर लूँगी तो देखिएगा ये मेरी दौनों महरी आपर रेडी हो चुकी है अब हमारी ये शलवार की महरी तो रेडी हो चुकी है अब इसके बाद हमें क्या करना है ये हमारी कलिया है हमें अपनी कलियों की बीच में मियानी फोल्ड कर देनी है तो हम अपनी एक कली रखेंगे हमें अपना कपड़ा देख लेना है सीधा है उल्टा तो यह जो हमारा कपड़ा सीधा है नीचे की साइट हमारा कपड़ा उल्टा है तो हमने इसके उपर मियानी रख दी अब इसके बाद हमें आपर सलाइ अटेच कर देंगे जिससे कि यह हमा तो आप देखेगा, दोनों कलियों के बीच में मैंने एक मियानी फोल्द कर लिया है, अब इस मियानी की उपर मैं अब बूट की सलाइ अटेज कर दूंगी तो देखिएगा ये दो कलियों के बीच में हमारी एक मियानी फोल्ड हो चुकी है और इसके उपर मैंने बूट की सलाई अटेच कर ली अब इसी तरीके से मेरी जो बाकी की दो कलिया और है इसके बीच में भी मैं एक मियानी फोल्ड कर लूँगी तो ये जो हमारी चारो कलिया है इसके बीच में हमने दोनों में एक एक मियानी फोल्ड कर दिये हैं तो ये मेरे शलवार के दोनों पार्ट रखे हुए अंदर की साइटी हमारे राइट साइट कपड़ा है और उपर की साइटी मारे रॉंग साइट कपड़ा है देखिएगा अब हम यहाँ पर यह एक कली फोल्ड कर देंगे इस तरीके से अब हमें इसे ओपन कर लेना है अब यह दूसरा वाला पाइट है जो हमारा इसमें हम अपनी दूसरी कली फोल्ड कर देंगे तो ये हमने दौनों पार्ट में अपनी दौनों कलियां फोल्ड कर दी और बीच में ये हमारी म्यानी आ गई अब इसके बाद हमारे दूसरा वाला साइट है इस पर भी हम अपनी कलियां कुछ इसी तरीके से फोल्ड कर देते हैं हमारे दौनों पार्ट में चारो कलियां फोल्ड हो चुकी हैं और दौनों म्यानी फोल्ड कर लिए हमने या पर आसन वाली साइट पर अब ये हमारी कलिया हैं यही पर हमें छूटी छूटी दो चुन डाल देनी हैं इदर इस तरीके से इसका फेस हमारी म्यानी साइट आना चाहिए और इदर की साइट हमारा हम इस तरीके से चुन डालेंगे इदर की साइट से भी फेस हमारा म्यानी की साइट जाना चाहिए तो यह हमने इधर साइट चुने डालनी अब इसके आगे की चुने डालने के लिए हम यहाँ पर छेंच की दूरी पर एक निशान लगा लेते हैं तो मैंने यहाँ पर छेंच की दूरी पर हाँ पर कट्स लगा लिए आप यहीं से में चुने डालने स्टार्ट करूंगी तो मैंने अपनी शलवार में चुने डालने अब यह हमारी बैल्ट है, हम अपनी बैल्ट का नेफर बना लेते हैं तो आप देखिएगा मैंने यहापर नेफर वाली स्लाइ अटेच कर ली अब इसके बाद मैं हापर नेफर फोल्ड कर लूँगी तो मैं यहापर only 1.5 इंच कपड़ फोल्ड करूंगी अपना जो कि मैंने इसका extra कटिंग किया हुआ है यह हमने अपनी शल्वार सीधी करकर रख ली और यह हमारे देखिएगा आसन वाला साइट है और यहापर यह चुने पड़ी हुई है तो इसी के बीच में यह जो हमारी चुने आसन वाला साइट है इस पर हमें यह वाली स्लाई लेनी है यह हमारे दोनों एक की बराबर आना चाहिए और अब हमें आप पर एक स्लाई अटेच कर देंगे जिससे कि हमारी पूरी बेल्ट इसमें फोल्ड हो जाएगी हमारी शल्वार की घेरे में तो हमारी शल्वार में बेल्ट फोल्ड हो चुकिए अब इसकी बाद हमें यह पर बूर्ट की स्लाई अटेच कर लेनी है तो देखिए हमारी शल्वार यह उपर की साइड से रेडि हो चुकिए अब हमें इसमें यह घेर कोल्ड करने के लिए रह गया इसका नीचे की साइड भी हमारी मौरी इसकी रेडि है तो यह हमने अपनी शल्वार को उल्टा फोल्ड करकर रखनी है तो हमें अपनी मौरी एक बराबर कर लेनी है नीचे की साइड से आँगे पीछे नहीं होनी चाहिए हमारी और यह मैंने निसान लगा दिया यहापर पाच इंच का यह जो हमारी मौरी 10 इंच की बननी है तो मैंने यह डबल पाट में फोल्ड कर रखी है तो मैंने यहापर पाच इंच पर निशान लगा दिया अब मैं यही से सिलाई अटैज करूँगी और कुछ इस तरीके से यहाँ से में तिरची सिलाई अटैज करनी है अपने पूरे घेरे में स्लाय अटेच कर देनी है तो आप देखिएगा यह हमारी शल्वर कमप्टीट हो चुकी है सिलने के बाद कुछ ऐसी लग रही है यह एक मीटर में हमारी छह साल की बच्छी की शल्वर काफी अच्छी गेर दर पट्याले शल्वर बन चुकी है आप भी अपनी कपड़ी से ऐसी शल्वर बना सकते हैं